प्रदेश सरकार स्वास्थ्य सुविधाओं में सुधार के लिए लगातार प्रयास कर रही है, लेकिन जिम्मेदार कर्मचारी और अधिकारी ही उनकी मंशा पर पानी फेर रहे हैं। मामला मंडला के मवई सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र से आया है, जहां ग्रामीणों ने बीएमओ और उनके अधीनस्थ डॉक्टरों के खिलाफ पोस्टमार्टम के लिए रुपए मांगने के आरोप लगाए हैं।
एक तरफ प्रदेश सरकार के द्वारा शासकीय अस्पतालों में मरीजों के लिए हर तरह की सुविधा उपलब्ध करवाई जा रही है, लेकिन दूसरी तरफ उन्हीं के जिम्मेदार अधिकारी और कर्मचारी मंशा पर पानी फेरते नजर आ रहे हैं। मंडला के मवई सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में बीएमओ और उनके अधीनस्थ डॉक्टर अपनी मनमानी से बाज नहीं आ रहे हैं। ग्रामीणों ने पोस्टमार्टम करने के लिए इनके खिलाफ पाँच से दस हजार रुपए मांगने के आरोप लगाए हैं। ग्रामीणों ने जब इस मामले की शिकायत विधायक नारायण सिंह पट्टा से की तो वह अस्पताल पहुंचे और बीएमओ नैनो डिंडोलिया पर भड़के और जमकर फटकार लगाई। मंडला से सलीम खान की रिपोर्ट।